हम वो बाजीगर हैं, हम वो खिलाडी हैं जिसके दम पर बिहार में सरकार चलती है जी यहां यह कर रहे हैं मुकेश सहनी नमस्कार स्टिफोस्ट लाइब में आपका स्वागत है मैं हूँ अनुराफ मुकेश सहनी ने यूपी में लाँचिंग कर दी अपने पाटी की विकास स्टील इंसान पाटी की कल लाँचिंग हो गई और आग मुकेश सहनी मीडिया के सामने खूब गरजे मीडिया के सवालों का खूब जवाब दिया और मीडिया ने जब उनसे पूछा कि आप तो बिहार में खुद अपनी सीट पर चुनाव हार गए तो यूपी में क्या करने आए हैं यूपी में कौन सा बड़ा कमाल कर लेंगे तो मुकेस तहनी क्या बोले पूरी बास हो गया गजिए आप आप ने अपनी सीट ने पाए अपनी सीट आप घार पे आप अरचन दिला नी पाए यूपी के अगर में आगएगा लिए आप यहीं तो है कि हम वो बाजी गर्र थेलाई है और यहंदि आप यह घीर है थे सब्सक्राइब करते हैं और उसमें में मुझे जब नौने सब्सक्राइब करने पाद करने नहीं जा पाया और पारीफ तर्फ लगाए तो सास्तों बोट चलाए तो यहां उत्रप्रदेश और धार्कट में संगठर मस्जू परहिए दो जब चोपीज में हम कम से गम कचीज सांसर पराने का अलाक्षण देए और दिलिक जब हमारे सांसर पहुँझेगे तो निश्र तरपे निषास पहुच्ट निलाएंगे इसके निया हम उत्रप्रदेश आ हैं उत्रप्रदेश के भाई के साथ सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब सुली आपने कि मुकेश तैनी ने कहा है कि हम वो बाजीगर है वो खिलाडी है जो हारकर भी जीत गया जीत गया हारकर इसलिए क्योंकि हमारे दम पर बिहार में सरकार चलती है मैं बिहार सरकार में मंत jest हूँ मुकेश सहनी के अंदर का जो है जिस तरह से सवाल पुठा गया उनसे कि अब आप से यूपी में क्या कर पाएंगे क्योंकि बिहार में चुनाव हार गए तो कहीं न कहीं मुकेश सहनी को अंदर अंदर चोट लगी और उन्होंने गरज कर कहा कि हमारे दम पर बिहार में सरकार चलती है इस तरह की बात करते नजर आए मुकेश सहनी और उनका कहना है कि अब उनका अगला लक्ष है बिहार यूप सम्विल आकर 25 सांसत खड़ा करेंगे ताकि निशात समाज का सहनी समाज का भला कर सके इस तरह की बाते करते नजर आए और मुकेश सहनी दरसल मुकेश सहनी आज मीडिया से मुखातिक ते कल उन्होंने मेगा सो किया कल उपी के अंदर जब वो पहुंचे एरपोर्ट उनका किया तो सेक्रों हजारों की संख्या में उनके पाठी के कारकरता वहां मौजूद थे तो आज मुकेश सहनी की बारी थी गरजने बरसने की और मुकेश सहनी ने आज ताप कहा कि वो यूपी में 160 सीटे उन्होंने खोज निकाली है जिस पर वो चुनाओ लड़ने जा रहे है अपने दम पर अपने भूते पर और आगे और भी अगर सीटे उन्हें समझ में आती हैं तो वो उन सीटों पर भी अपना दम दिखाएंगे यानि मुकेश सहनी ने कमर कस ली है और कह दिया है कि विहार से यूपी तक विहार में उन्होंने अपना दम दिखा दिया है और लक्षन की मांग तो उसे ठुकरा दिया गया था यू कहें तो उनों का कहना है कि दिल्ली में हम मजबूत होंगे तभी समाज की मांग को पूरा करेंगे तो मुकेश तहनी की नजरे बिहार के बाद यूपी से होकर दिल्ली की तरब टिकी हुई है पने रहे हैं सिटी पोस्त ल